हेलो फ्रेंद्स एंड वेलकम टू टेक्टू केर तो दुस्तों आज के इस वीडियो में रिव्यू करने वाले हैं जेड़ वाई 3.5 डियो एक्स्टेट रॉम तो इसे रॉम का एंड्रोइड वर्जन जो मिलता है वो है 8.0.0 सिकृर्टिव पैज जो है वो है यहां पर फेव बनाया था कि आप यह रॉम कैसे इंस्ट्रॉल कर सकते हैं अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आपको उपर कार्ड में लिंक मिल जाएगा आप वहां से देख सकते हैं उसके बाद आप यह रिव्यू देख सकते हैं कि यह रॉम इंस्ट्रॉल करना है या नहीं त चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बिल एकों को प्रेस करिए and now let's get to the review तो सबसे पहले बात करते हैं एंटुटू बेंचमाग स्कोर की तो वो है यहां पर 152,447 बेंटू बेंचमाग स्कोर ठीक है पर performance की बात करें इस ROM की तो performance round वो यहां पर काफी अच्छ है तो मुझे यहां पर कोई lag crash नहीं मिला जब से मैंने यह ROM टेस्ट किया है 15 दिन से मैं यह ROM यूस कर रहा हूँ तो अब तक मुझे यहां पर कोई issue नहीं मिली है जिस तरह से मुझे कोई और ROMS में मिलते थे Oreo ROMS में की performance इतनी इच्छी नहीं है पर performance इस ROM की काफी इच्छी लैक crash आपका नहीं होता है इविन जो memory management है RAM management वो भी हाँ पर काफी इच्छी है पर यहां पर problem यह है कि आपका phone जो है वो काफी हीट होता है अगर आप ज़्यादा देर तरह यूज करते हैं तो आपका जो celsius है वो 45-50 degree celsius टच कर जाता है तो performance ठीक है पर hitting issue ठोड़ा यहां पर है और अज जियो वोल्टी की बात करें तो जियो वोल्टी वो यहां पर आपको support मिल जाता है इस ROM में आपको कोई problem नहीं होगे आप जियो बिलकुल अराम से use कर सकते हैं अब बात करते है बैटरी लाइफ के बारे में तो बैटरी लाइफ वो यहां पर मुझे ठीक लगी कुछ ज़्यादा खास नहीं है average बैटरी लाइफ है best नहीं है क्योंकि और और भी Oreo ROM में आपको करीबन 5-5.5 घंटे की screen on time मिल जाती है पर यहां पर जो SOT मिलता है वो है maximum 4 hour की screen on time मिलती है और आपको daily charge करना पड़ता है जैसे कि मैं daily charge करता हूं हूं और बैटरी लाइफ ठीक है और यहां पर camera के बारे में बात करें तो यहां पर आपको Google camera mod support नहीं मिलता है जिस तरह camera to API इस राम में enable नहीं है तो आपका ZUI जो camera app है वो यहां पर आप यूस्ट कर सकते हैं यह भी काफी अच्छा app है पर यहां पर आपको portrait शॉट नहीं मिलते है front and rear में जो कि आपको Google camera mod मिल जाते है पर जो colors है वो यहां पर काफी अच्छे है अगर में Oreo ROM से देखूं तो Oreo ROM मे color जो काफी पंची रहते हैं पर इस राम में यहां पर ऐसा कोई issue नहीं है तो अब बात करते हैं राम के customization और feature के बारे में तो इस राम में आपको काफी customization नहीं मिल जाते हैं जैसा आपको Oreo ROM में मिलते हैं पर यहां पर आप देख सकते हैं जब भी आप double twist अपने phone को करते हैं और camera launch हो जाता है पर यहां पर आप ZY का launcher मिलता है जो कि चाइना का है और आप देख सकते हैं आपको Magist Manager पर install मिल जाता है और left up swipe करते हैं तो आपको cards मिल जाते हैं और setting जो देख रहे हैं वो यहां पर आपको काफी changes मिल जाते हैं और यहां पर डिस्प्ले में आपको कोई ambient डिस्प्ले नहीं मिलता है जैस्ट आपको डबल टैप टो वेक मिल जाता है कस्टम रॉम में काफी फीचर मिलते हैं पर यह एक स्टॉक रॉम है तो यहां पर काफी फीचर नहीं मिलते हैं परस्नलाइजेशन में आपको फॉंट थीम वालपेपर मिल जाते हैं जो की काफी अल पर बैटरी लाइफ उतनी अच्छी नहीं अगर आप जादा यूज़ कर सकते करते हैं तो मैं यह रेक्मेंड नहीं करता आपको रॉम तो दोस्तों यह था एक छोड़ा सा रिवीव उमेद आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए मैं मिलता हुए वीडियो में ब